हमास के ढिकाने पर आईडियाप की भीशन एस्ट्राइक इस वाक की बड़ी खबर हमास की मिलिटरी साइट गार्ड बोस्त तबा की है हमास के अब्जरवेशन पोस्त कंट्रोल होना आए गया इस्रेइल हमास युद को आज सत्तर दिन पूरे हो चुके है बड़ी खबर यह है कि यह लड़ाई अभी रुकने वाली नहीं है क्योंकि इस्रेइल एलान कर दिया है कि वो यह वार जोग है महिनों तक चलाएगा इस एलान के साथ गाजा में आईडियाफ के हमले तेज हो गए है दूसी तरफ हमास के डिप्टी चीफ और साथ अक्टूबर हमले के मास्टर माइंड सिन्वार पर शेकन जाकस गया इस्रेइली फोर्सेस सिन्वार के बारे में सुलाग देने पर इनाम का एलान कर दिया सिन्वार पर इनाम की पूरी डीटेल हम आपको बताएंगे लेकिन पहले कैसे जबालिया कैम्प और शेजिया के अलाकों में हमास लडाकों और इस्रेइली डिफेंस वोर्सेस के बीच भी शर्ड जंग चल रही है इसकी कस्विए दो विद्वनसक हमले की ये तस्वीरें उत्तरी गाजा की है जहां हमास लडाकों के छिपे होने की आशंका के बीच आइडियाफ ने मल्टी स्टोरी बिल्डिंग को डा दिया उत्तरी गाजा के जबालिया कैम्प एलाके में आइडियाफ और हमास लडाकों के बीच भीशर जंग चल रही है दावा है कि यहाँ IDF ने हमास की शजयया बटालियन के हेड़कॉर्टर पर कबज़ा कर लिया है यहाँ इसराइल की नाहल ब्रिगेट के सैनिकों और हमास लड़ाकों के बीच अमने सामने फाइरिंग हुई है जिसमें कई लड़ाकों के मारे जाने का दावा है जबालियमें बिल्डिंग में सर्च ऑपरेशन के दोरान IDF सैनिक पर ग्रिनेट से अटैक किया गया खायल होने के बाबजूद इसराइली सोलजर ने दो लड़ाकों को धेर कर दिया गाजा के राफा इलाके में भी इसराइल ने भीशन बंबारी की है यहां कुवेट अस्पताल के पास जबरदस्ट अटैक किये गए है यहां हमास डड़ाकों के छिपे होने की आशंका थी इसके साथी शिजईया में पिछले कई घंटों से IDF का उपरेशन जारी है इसराइली टैंकों ने हमास के वेपन डिपो पर शेलिंग की है शेलिंग में बिल्डिंग पूरी तरह जबी दोस हो गए शेजाईयास जपालिये के साथ जनिन का इलाका भी जबरदस्ट जंग जील रहा है जनिन में पिलिस्तीनी वेपन डिपो पर इसराइल ने विद्वन सक एयर स्ट्राइक आईडिएफ ने विस फोटों को से भरी बिल्डिंग को नेस्त नाभूत कर दिया जनिन में ही इसराइली आर्मी ने हमास के कई हथियार जप्त किये है